Hi friends, welcome you all Adda247 and I am mukesh sharma। आज हम डिस्कस करेंगे मॉक टेस्ट 4, क्योंकि इससे पहले आप लोगों ने देखा मैंने आपको तीन मॉक टेस्ट डिस्कस कर चुका हूँ, मॉक टेस्ट 1, 2 एंड 3। आज का जो मॉक टेस्ट रहेगा वो मॉक टेस्ट 4 है। तो देखते हैं कि आप नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहाँ पर किस तरीके से आपके एग्जाम में आते हैं, उसी के बेसिस पर क्वेश्चन फ्रेम किए गए और आप लोगों को यहाँ पर रिप्लाई भी करते रहना है और ज्वाइन करना है किस तरीके से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। तो उसी के बेसिस पर आप लोग सभी क्वेश्चन देखेंगे और उसका ऑप्शन बताएंगे कि कौन सा करेक्ट है, उसी के बेसिस पर हम आगे आपको आंसर प्रोवाइड करते हैं। चलिए हम देखते हैं सबसे पहले फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन क्या है और किस तरीके से आपका क्वेश्चन एग्जाम में फ्रेम होता है। तो first question is, in addition to keying data directly into a database, data entry can be done from A N. Then first option is a input form, B table, C field, then data dictionary और नन ऑफ these. जल्दी से आप लोगों को यहाँ पर आंसर बताना है कि यहाँ पर जो एडिशन टू की किसी चीज़ को ऐड करना किस तरीके से कौन डायरेक्टली पॉइंट्स को डेटाबेस में ऐड किया जा सकता है। तो आप लोगों को इस क्वेश्चन के आंसर को देखकर आपको ए बी सी डी और ई में से बताना है कौन सा सही है। जल्दी से आप लोग आंसर कीजिएगा। ओके, हाँ देखिए मल्टी, आ, कई लोग यहाँ पर ए ऑप्शन कर रहे हैं, कुछ बी भी कर रहे हैं। चलिए हम देखते हैं कि इसका करेक्ट आंसर क्या है और किस तरीके से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया। तो इसका आपका जो करेक्ट आंसर है first option is a input form, क्योंकि डेटा जो आपका एंट्रेंस किया जाएगा वो किस फॉर्मेट में होगा। तो देखिएगा लिखा है an addition to keying data directly into a database. तो दूसरा data entry can be done form, किस फॉर्म में आपका किस फॉर्म, फ्रॉम कहाँ से डेटा आपका डन किया जा सकता है, किस पार्ट से आपका डेटा इंटर किया जा सकता है एक डेटाबेस के पार्ट में, तो वो किस में होगा, एक इनपुट फॉर्म में डेटा आपका इंटर किया जाता है। ओके, तो यहाँ पर ये ऑप्शन आपका करेक्ट हुआ ए, और जिन लोगों ने ए के अलावा ऑप्शन दिया उनका गलत है, बाकी ये वालों का बिल्कुल सही आंसर है। ओके, चलिए देखते हैं next question is, which of the following is a popular programming language for developing multimedia web pages, websites and then web based applications. Which of the following is a popular programming language for developing multimedia web pages, websites, web आपका web based application program? कौन सी सबसे ज़्यादा पॉपुलर यहाँ पर आपकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जो ये सारी चीज़ें आपकी डेवलप की गई, चाहे हम यहाँ पर मल्टीमीडिया की बात कर दें या वेब पेजेस की बात बात करें, वेबसाइट की बात की जाए या कोई भी वेब बेस्ड एप्लीकेशन की बात की जाती है। तो फर्स्ट वन option A COBOL, B Java, C BASIC, D assembler और ई नन ऑफ these. अब आपको यहाँ बताना है कि करेक्ट आंसर क्या है। जल्दी से आप लोग आंसर कीजिएगा। ओके, हाँ देख रहे हैं कि आपके कई लोग यहाँ पर रिप्लाई कर रहे हैं।
Okay okay, then correct answer is Java. जो आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर दिया गया वो कौन सा हो गया, बी ऑप्शन। और बी क्या है, जावा। अब जावा से रिलेटेड आगे कई एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछ लिया जाए, जावा किस टाइप की हमारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, हाई लेवल लैंग्वेज, या उसके बाद अगर पूछा जाता है ये ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है, प्रोसीजरल है या नॉन प्रोसीजरल लैंग्वेज है, तो ऐसा भी कई आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इसको आपको पढ़ना है कि जावा किस टाइप की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। अदरवाइज आगे हम डिस्कस करेंगे कि जावा किस टाइप की आपकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, प्रोसीजरल, नॉन प्रोसीजरल या ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड। चलिए देखते हैं अब हम next question. Next question is a tuple is a, tuple क्या है? तो डेटाबेस का ही ये भी क्वेश्चन है आपका, टपल क्या है। तो first option is a column of a table, B two dimensional table, C row of a table, D key of a table and E none of these. देखिए आज मैं क्वेश्चन में जो आप लोग लिखते हैं, ऑप्शन दे रहे हैं, जो आंसर दे रहे हैं, तो रीज़न है क्योंकि हम शो को बहुत ज़्यादा लॉन्ग ना करके, तो इसीलिए आप लोगों को जल्दी से जल्दी ये सारी चीज़ें दे रहे हैं। और जब कमेंट्स पढ़ते हैं ज़्यादा टाइम हम बस आंसर देख रहे हैं, नेम किसी का यहाँ पर अभी हम आज ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे, रीज़न है क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा उसके बेसिस पर हो जाता है, तो फिर कैंडिडेट कुछ कमेंट करते हैं कि सर आप थोड़ा जल्दी जल्दी से ये सारी चीज़ें कराइएगा, तो इसीलिए कमेंट्स को देख रहे हैं आप लोग, कमेंट्स कर रहे हैं बिल्कुल सही, कुछ लोगों के सही है कुछ लोगों के गलत, बहुत अच्छा है, बट यहाँ पर हम डायरेक्टली वो सारी चीज़ें डिस्कस कर रहे हैं। तो पहला आपका ये टपल, टपल क्या है, किस तरीके से आपका टपल काम करता है। तो tuple column of a table है या टू डायमेंशनल टेबल है या रो ऑफ अ टेबल या की ऑफ अ टेबल है या इनमें से कोई नहीं। तो बट यहाँ correct answer is a row of a table, क्योंकि आप लोग, आपको मैंने बताया था कि यहाँ पर जो टपल है, टपल क्या है, रो ऑफ अ टेबल। किसी भी टेबल में देखिएगा टेबल आपका तब बनेगा जब इसमें कॉलम और रो दोनों होंगे। तो कॉलम को मैंने आप लोगों को बताया था कि जो कॉलम का पार्ट है तो इसको मैंने कहा था ये एट्रीब्यूट कहलाता है। और अगर हम यहाँ बात करते हैं ये जो आपका रो का पार्ट है ये आपका टपल कहलाता है। तो यहाँ पर पूछा गया था टपल क्या है, तो टपल जो रो ऑफ अ टेबल, जो टेबल की रो है वो क्या कहलाएंगे आपके, टपल कहलाती है। तो इसके बेसिस पर आपका ये क्वेश्चन था कि इसीलिए आपका करेक्ट आंसर कौन सा हुआ, सी। चलिए next one, next question is a file extension is separated from the main file name with an but no spaces. कोई भी स्पेस, जैसे आप देखते हैं फाइल नेम और एक्सटेंशन, तो पहले आपका फाइल नेम दिया जाता है फिर आपका एक्सटेंशन होता है। तो सेपरेट किससे होता है, यहाँ पर पहला दिया गया क्या क्वेश्चन मार्क से सेपरेट होगा, तो आपका क्वेश्चन मार्क आ गया।
एक्सक्लेमेशन साइन से आपका सेपरेट होता है तो एक्सक्लेमेटरी साइन आ गया। अंडर स्कोर से होता है तो आपका अंडर स्कोर दे दिया गया। पीरियड से होता है तो यहाँ पर आपका डॉट पीरियड दे दिया गया, या इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है किस साइन से यहाँ पर ये सेपरेट किया जाता है। तो ऑलमोस्ट ये बहुत ईजी क्वेश्चन है। हाँ, सभी लोग देखिए करेक्ट आंसर कर रहे हैं। तो आपका सही किससे हुआ? तो correct answer is a period, it means आपका डॉट से होता है। जैसे आपने कोई फाइल नेम दे रखा है और फाइल नेम किसी का यहाँ दिया गया रोहित डॉट डीओसी, इसका मतलब फाइल डॉक्यूमेंट्स है और पहले किससे सेपरेट हुआ, ये डॉट से सेपरेट कर दिया, रोहित क्या हो गया, एक फाइल नेम हो गया। अब यहाँ फाइल नेम, जो आप फाइल नेम देखते हैं कि इस तरीके से फाइल नेम, उसके बाद जो एक्सटेंशन होता है वो डॉट से सेपरेट होता है। तो जो एक्सटेंशन पार्ट दिया जाता है, extension is always represent type of file, किस टाइप की आपकी फाइल रिप्रेजेंट की जाती है। जैसे आपका टी एक्स टी दिया गया तो नोटपैड हो गया, डॉट आर टी एफ दिया गया तो rich text format word pad का हो गया, डॉट डी ओ सी दे दिया गया तो एम एस वर्ड का हो गया, और डॉट एक्स एल एस दे दिया गया तो एक्सेल का हो गया, या एक्स एल एस एक्स भी लिखते हैं जो अपडेटेड वर्जन का, डॉट पी पी टी या dot P P T X भी लिख सकते हैं, dot C D R Corel Draw का हो जाएगा। तो इस तरीके के कई आपके एक्सटेंशन यहाँ पर रिप्रेजेंट किए जाते हैं। तो एक्सटेंशन ही रिप्रेजेंट कराते हैं आपके टाइप ऑफ फाइल को। बट कभी भी आप देखिएगा फाइल नेम और एक्सटेंशन के बीच में जो सेपरेट पोजीशन होगा वो किससे होगा, वो पीरियड से किया जाता है। चलिए देखते हैं next question is, next question आपका है the H T M L tags are the hidden keywords within a web page that defines how the browser must format the display the content. Which type of brackets make an HTML tag? HTML में जो आपका कोई भी वेब पेज तैयार किया जाता है उसमें कौन से फॉर्मेट में किस तरीके से कंटेंट को स्टार्ट किया जाता है और कहाँ से किस तरीके से कंटेंट को ब्लॉक किया जाता है। तो साइन कौन सा यूज़ किया जाता है, कौन से ब्रैकेट का यूज़ किया जाता है। पहला दिया गया फ्लोर ब्रैकेट्स, इस तरीके से आपका जो ब्रैकेट यूज़ होगा, या एंगुलर ब्रैकेट्स आपका ये ब्रैकेट यूज़ किए जाएंगे, या पैरेंथेसिस आपके इस जो ब्रैकेट दिए गए, या स्क्वायर ब्रैकेट्स ये आपका ब्रैकेट दिया गया, या इन्वर्टेड कॉमा का यूज़ किया जाता है। तो ये आपको यहाँ पर बताना है कि कौन से ब्रैकेट का यूज़ किया जाता है इन H T M L programming language में। तो H T M L programming language में जो आपके यूज़ किए जाएंगे, हाँ जल्दी से आप लोग बिल्कुल देखिए करेंट, हम्म, आपके यहाँ पर कई लोग रिप्लाई कर रहे हैं, कई सही भी हैं, देखते हैं। तो करेक्ट आंसर is B. तो यहाँ पर जो बी ऑप्शन है वो आपका करेक्ट है, क्योंकि कोई भी अगर आप देखिएगा एंगुलर ब्रैकेट्स का यूज़ किया जाता है। जब आप कोई भी एच टी एम एल लैंग्वेज में कोई भी प्रोग्राम को स्टार्ट करते हैं तो must have a two parts, an opening and a closing part. H T M L start करने के लिए और क्लोज करने के लिए दो पार्ट आते हैं। जब भी हम स्टार्ट करते हैं तो आपका एच टी एम एल बेसिक आपका यहाँ से स्टार्ट हुआ, और जब हम क्लोज करते हैं तो हमेशा आप देखिएगा एच टी एम एल स्लैश उसके बाद एच टी एम एल आपका लिखा जाता है। तो ये दो ब्रैकेट, तो ये क्लोजिंग पॉइंट्स की बात की जाती है और ये आपके ओपनिंग पॉइंट्स की बात की जाती है। तो यहाँ पर टैग दोनों रिप्रेजेंट किए गए। चलिए आगे देखते हैं। Next question is what type of software creates a smaller file that is faster to, uh, faster to transfer over the internet. कौन सी फाइल क्रिएट की जाती है साइज में स्मॉलर जो फास्ट डेटा को ट्रांसफर कर सके? तो फर्स्ट वन आ compression file, AVG file, fragmentation file, MPG file या नन ऑफ दीज। जल्दी से आप लोग यहाँ पर आंसर कीजिएगा। ओके, हाँ बिल्कुल, जल्दी से आपके आंसर का रिप-, हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही है। चलिए देखते हैं। तो आपका यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो आपका आ जाएगा कंप्रेशन। कंप्रेशन क्यों? क्योंकि फाइल जब आपकी कंप्रेस हो जाती है तो ऑटोमेटिकली साइज क्या होगा, कम हो जाता है, तो इसीलिए आपका स्मॉलर साइज हो जाएगा और इंटरनेट में उसको हम इजीली भेज सकते हैं। तो लिखा है compression is the process of the reducing the size of a file by encoding the data information more efficiently. By doing this the result is a reduction in the number of bits bytes used to store the information. इसका मतलब साइज आपका कंप्रेस हो जाएगा, डेटा उतना ही रहता है बट साइज केवल रिड्यूस होता है और हम उसको इजीली ट्रांसफ़र कर सकते हैं। जब साइज हमारा कम होगा तो डेटा आपका ऑटोमेटिकली फास्ट ट्रांसफ़र हो जाता है। तो इसीलिए यहाँ पर जो आंसर आपका करेक्ट हुआ वो कंप्रेशन। एवीजी क्या है? एक आपका फॉर्मेट है जो एवीजी आपकी फाइल फॉर्मेट। फ्रेगमेंटेशन प्रोसेस है जो आपका यूटिलिटीज़ का पार्ट है। एमपीजी एक आपका फाइल फॉर्मेट है, वीडियो फॉर्मेट, और नन ऑफ दिस तो कोई भी ऑप्शन ऐसा नहीं है। Next one, which among the following is a software package from Sun Microsystem. इनमें से जो आपके ऑप्शन दिए गए कौन सा सन माइक्रोसिस्टम का पैकेज है? सन माइक्रोसिस्टम आपको पता होना चाहिए, सन माइक्रोसिस्टम का कौन सा पैकेज है यहाँ पर। तो सन माइक्रोसिस्टम एज एक हमारी कंपनी है, तो उसका कौन सा यहाँ पैकेज है? जेपीजी है, जेडी जी आपका जे डी के या आई डी या आई आर क्यू या ऑल ऑफ the above, सभी आपके सन माइक्रो के पैकेज हैं। तो यहाँ पर जल्दी से आपका इसका आंसर करना है, कौन सा आपका करेक्ट आंसर होगा।
जल्दी से। ओके, देख रहे हैं आप लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं। हाँ रोहित, हाँ बिल्कुल सही, रोहित ने कमेंट सही किया। जल्दी से आप लोग यहाँ पर कमेंट कीजिएगा। ओके गुड, चलिए देखते हैं correct answer is B. B क्या है आपका? जे डी के, जे डी क्या है आपका? Java development kit is a software development environment used for developing Java application and applets. तो जावा जो यहाँ से एक क्वेश्चन और आ गया कि आपका पूछा जाए कि जावा किसका प्रोडक्ट है? Java is the product of Sun Microsystem, but at present time Java is the product of Oracle. But अगर हम लॉन्च करने की बात करेंगे तो जावा जो लॉन्च किया था वो आपका सन माइक्रोसिस्टम ने ही लॉन्च किया था। ओके क्लियर, चलिए देखते हैं next question is, next question is which of the following statements is not true about cache memory. Cache memory के बारे में कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है, यहाँ पर आपको बताना है। It means देखिएगा आपके पांच ऑप्शन दिए गए, चार आपके जो स्टेटमेंट है, पांचवा ऑल ऑफ these है, क्या सभी सही है या सभी नहीं सही है, उसके बेसिस पर आपको बताना है। तो निगेटिव ऑप्शन है not true about cache memory. तो फर्स्ट ऑप्शन है cache memory is a form of read only memory, क्या ये आपका रोम का पार्ट है। दूसरा है B, it is directly associated with the microprocessor, ये डायरेक्टली जो एसोसिएटेड है किसके साथ, माइक्रो प्रोसेसर के साथ। तीसरा, cache memory can be access much faster by a microprocessor in comparison to a RAM. RAM के कंपेयर में अगर हम देखें तो क्या ये फास्ट डेटा को एक्सेस करती है। अगर हम फोर्थ ऑप्शन देखें, cache memory is sometimes called CPU memory. Cache memory कभी समटाइम्स मतलब कभी इसको हम सीपीयू मेमोरी भी कहते हैं, या ऑल ऑफ these, इनमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। तो कौन सा not true statement की बात की जाएगी, सही आपको यहाँ स्टेटमेंट बताना है। देखिए बहुत क्वेश्चन आपका इजी है, बट आप बेसिकली इसको अगर आपने सही से समझा है तो आप बता सकते हैं आपका करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा। ओके, जल्दी से आप लोग यहाँ पर आंसर कीजिएगा। I am waiting for your answer. Five four three two one. देखते हैं आपका यहाँ पर आंसर क्या है। आंसर is a. तो यहाँ पर जो कैश मेमोरी है, cache memory is the form of किसका है, रैंडम एक्सेस मेमोरी है। किसका पार्ट है आपका, रैम का पार्ट है, ना कि रोम का। तो रोम का जब ये पार्ट नहीं है तो यहाँ पर आपने देखिएगा फर्स्ट स्टेटमेंट में लिखा है तो cache memory is the form of read only memory. तो पहला ऑप्शन यहाँ से क्या हो गया, ये गलत हो गया, ये स्टेटमेंट आपका फॉलो नहीं कर रहा। तो यही लिखा है is not true, ये आपका ट्रू नहीं है। तो आपका आंसर क्या हो गया, ए, कैश मेमोरी। ओके, तो ए आपका कैश मेमोरी रैम का पार्ट है, रोम का नहीं है। That is directly associated with the microprocessor. इसका मतलब बी तो आपका बिल्कुल करेक्ट है ही, तो इसीलिए आपका यहाँ पर ऑप्शन ए आपका करेक्ट हुआ। चलिए देखते हैं next, The simultaneous processing of executing two or more programs by multiple processors is. देखिएगा एक ही समय में आपके किसी भी दो प्रोसेसिंग पार्ट्स को एग्जीक्यूट करता है या दो प्रोग्राम्स को एग्जीक्यूट करे, आपका मल्टीपल प्रोसेसर एक सिस्टम में टू और मोर देन टू प्रोसेसर आपके यूज किए गए और साइमल्टेनियसली टू और मोर देन टू प्रोग्राम्स को आपका प्रोसेस करता है, उस पार्ट को क्या कहा जाएगा? तो पहला ऑप्शन है multi programming, B multitasking, C time sharing, D multi processing और ई नन ऑफ दीज, इनमें से कोई नहीं। तो आपको यहाँ बताना है कि सही आंसर क्या होगा। जल्दी से आप लोग बताइएगा, ऑप्शन कीजिएगा। ओके, देखिए भाई जो रिलेटेड टू क्वेश्चन आपके एग्जाम में है वही क्वेश्चन डिस्कस किए जा रहे हैं, बट आप यहाँ पर जल्दी से जल्दी ऑप्शन सही से डिस्कस कीजिएगा, पर्सनल डिस्कस मत कीजिएगा। चलिए जल्दी से आप यहाँ आंसर कीजिएगा। ओके, देखते हैं अब हम correct answer is, correct answer is D. D आपका हो गया मल्टी प्रोसेसिंग। तो ये आपका मल्टी प्रोसेसिंग का पार्ट है। Multi processing is the capability to a computer to multitask और execute more than one program और process at the same time. तो इसलिए इसको कहा गया मल्टी प्रोसेसिंग। देखिए मल्टी प्रोग्रामिंग का मतलब एक भी माइक्रो प्रोसेसर कई प्रोग्राम परफॉर्म कर सकता है, लेकिन यहाँ जो क्वेश्चन पूछा गया प्रोसेसर से रिलेटेड है, तो प्रोसेसर से रिलेटेड जब भी बात की जाए तो हमारा आंसर क्या होगा, multi processing. Okay, then next one is the slides category group of commands is available under which tab in M S PowerPoint 2016। 2016 में जो स्लाइड्स जो ग्रुप है, स्लाइड का जो ग्रुप होगा, स्लाइड्स का जो कैटेगरी है वो किस कमांड में अवेलेबल होती है? क्या होम कमांड में या डिज़ाइन कमांड में, स्लाइड शो में या व्यू में या इंसर्ट में? ये आपको बताना है किस कमांड में ये अवेलेबल होगी। जल्दी से आप लोग यहाँ बताइएगा आंसर आपका क्या होगा। ओके, देखिए आर आर बीज में आपको मालूम है 40 क्वेश्चंस आएंगे, 20 मार्क्स के, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट आपका ये सेक्शन रहता है। तो यहाँ पर अगर आपने कंप्यूटर सेक्शन क्वालिफाई नहीं किया तो आपका बाकी जो भी आप सेक्शन कर रहे हैं बहुत अच्छा स्कोर ला रहे हैं और एक सेक्शन की वजह से कहीं ना कहीं आप पीछे रह जाएंगे। तो यहाँ आपको केयरफुली पढ़ना है कि क्या-क्या किस तरीके से क्वेश्चन फ्रेम हो सकते हैं। चलिए देखते हैं इसका correct answer is A, home. अब होम में देखिएगा जो आपका है the slides category group of commands is available under the home tab. Home tab के इंटरनली आता है, कैसे देखिएगा यहाँ पर आपका दिया गया, ये जो आपका टैब दिया गया वो होम टैब है और होम टैब में देखिएगा ये आपका स्लाइड्स का ग्रुप दिया गया। तो स्लाइड ग्रुप में आपका जो पार्ट है वो आपका किसके ग्रुप में आएगा, तो आपके स्लाइड्स होम टैब में आपका इंसर्ट होता है, तो ग्रुप आपका स्लाइड्स रहेगा। ओके, चलिए देखते हैं next question is ODBC stands for, ODBC का फुल फॉर्म क्या होगा? अरे अब जल्दी से आप लोग यहाँ आंसर कीजिएगा। Object database connectivity, Oracle database connectivity, Oracle database connectivity, open database connectivity या ओरिएंटल डेटा बैलेंस कनेक्शन, इसमें से कौन सा आपका ODBC का फुल फॉर्म होगा? देखिए जल्दी से कुछ लोग क्या करते हैं कि आ, जैसे ही क्वेश्चन पढ़ा उसके बाद गूगल करना स्टार्ट कर देते हैं और गूगल से देखकर फिर आंसर करते हैं। तो भाई आपको यहाँ पर बताना है कि क्या आपको पता है या नहीं पता है। गूगल से अगर आप चीटिंग कर लेंगे तो वो आपकी चीज़ें माइंड में स्टोर नहीं होंगी और इमीडिएट वो चीटिंग करके आप यहाँ आंसर कर सकते हैं, बट वो चीज़ें स्टोर नहीं होंगी। प्रॉपर जब आपको पता होगा उसको पढ़ेंगे तब आप यहाँ स्टोर कर सकते हैं। वो चीज़ें आपके ब्रेन में परमानेंट स्टोर हो जाएंगी, मतलब नॉन वोलेटाइल से। और अगर आप इस तरीके से एक्सेस करेंगे तो वो डेटा आपका वोलेटाइल ही रहेगा, टेम्परेरी, जब तक आप देख रहे हैं स्टोर होगा, इसके बाद क्या होगा, रिमूव हो जाएगा। पावर ऑफ डेटा लॉस, चलिए देखते हैं। ODBC stands for, ODBC stands for open database connectivity, ODBC, ठीक है। ODBC में जो आपका करेक्ट आंसर हो गया वो फोर्थ आंसर। अब ODBC is an open standards application programming interface, API, application programming interface for accessing a database. Database को एक्सेसिंग करने के लिए एक प्रोसेस किस तरीके से डेटा एक्सेस किया जाएगा उस प्रोसेस को कहा जाता है ODB connectivity. D data और B बेस, ओके। तो इसीलिए यहाँ पर ऑलमोस्ट कैंडिडेट्स अलग-अलग ऑप्शंस को देखते हैं, जिसके बारे में किसी को अगर नहीं पता है किस तरीके से, तो गलत आंसर मत कीजिएगा। ऑलमोस्ट अगर आप देखते हैं तो आप उसी के बेसिस पर आप आंसर करिएगा, क्योंकि रॉन्ग आंसर करते ही वो चीज़ें आपके माइंड में गलत सेट हो जाती हैं। बट करेक्ट आंसर आपको आता है तो ठीक है, नहीं आता है तो वेट करो और आपको आंसर मिल जाएगा। चलिए next one, the process of connecting accessing to an account is called. या जो अगर हम बात करें जो प्रोसेस या कनेक्टिंग एक्सेसिंग, कनेक्ट हो रहे हैं या एक्सेस कर रहे हैं किसी भी अकाउंट को, उस प्रोसेस को क्या कहा जाएगा? First option is a log in, log out, sign up, sign out या इनमें से कोई नहीं। और आप लोगों को पहले एक वीडियो के थ्रू मैंने आपको बताया था log in, log out, sign up, sign out, hibernate, stand by, और ये सारे टर्म्स आपको बताए गए किसमें क्या डिफरेंस है, कि लॉग इन पार्ट क्या है, साइन अप क्या है, लॉग आउट क्या है, साइन आउट क्या है, टर्न ऑफ क्या है, स्विच यूज़र क्या है, स्लीप मोड क्या है, हाइबरनेट क्या है, शटडाउन क्या है। ये सारे मोड्स के बारे में मैंने एक वीडियो में डिस्कस किया है, वो उसको आप देखेंगे तो सारे टर्म्स आपको ये क्लियर हो जाएंगे। बट यहाँ पर आपको बताना है कि वो कौन सी प्रोसेस या उस प्रोसेस को क्या कहते हैं जो कनेक्टिंग या एक्सेसिंग किया जाता है, उस प्रोसेस को क्या कहा जाएगा। ओके, चलिए देखते हैं इसका correct answer is A, login.
क्योंकि लॉगिन कहा गया एक्सेस करने के लिए उस अकाउंट को कहा गया। तो login is the process of connecting accessing to an account. अब देखो यहाँ पर बेसिकली कुछ यहाँ बताते हैं, log out, log out, sign out. Basically आप देखिएगा log out sign, sign out क्या है, किसी चीज़ को क्लोज कर देना या उससे बाहर हो जाना। अगर हम यहाँ साइन अप की बात करते हैं, साइन अप का मतलब क्या है, किसी भी पार्ट में आप रजिस्टर होते हैं, रजिस्टर करना, साइन अप करना। साइन इन और लॉग इन की अगर बात करेंगे, आप यहाँ पर देखते हैं लिखा हो साइन इन, साइन इन या लॉग इन एक ही पार्ट है, उस चीज़ को लॉग इन करना या साइन इन करना। बट साइन अप इसका मतलब किसी चीज़ में हम रजिस्टर हो रहे हैं। आप कोई भी अकाउंट बनाते हैं, किसी अकाउंट में देखते हैं तो वहाँ पर साइन अप अगर आप करेंगे तो पहले हम रजिस्टर होते हैं, तो sign up is the part of register. किसी भी हम यूआरएल पर अपने आप को रजिस्टर करते हैं किसी एक आईडी के थ्रू, तो ये रजिस्टर का पार्ट होगा। बट यहाँ correct answer is a log in. Okay, चलिए मूव करते हैं next question is, next question आपका दिया गया which of the following operate at the presentation layer. कौन से पार्ट्स के, कौन कौन से आपके प्रोटोकॉल्स कहाँ पर आपकी ऑपरेट होती हैं, किस लेयर पर आपकी ऑपरेट की जाती हैं। तो इसका मतलब प्रेजेंटेशन लेयर पर कौन कौन सी ऑपरेट होती हैं, तो मिडी, F T P, S M T P, T F T P और जे पी जी। यहाँ पर आपको ये पांच प्रोटोकॉल दी गई। यहाँ ऑप्शन दिए गए कि क्या फर्स्ट एंड सेकेंड मिडी और एफ टी पी और प्रेजेंटेशन पर ऑपरेट होती है। बी ऑप्शन है वन टू थ्री एंड फाइव, पहला दूसरा मिडी, एफ टी पी और जे पी जी ऑपरेट होती है प्रेजेंटेशन पर। तीसरा है थ्री एंड फाइव, मतलब यहाँ पर S M T P and then आपका जे पी जी ऑपरेट होता है, sorry S M T P and J P G and then D अगर हम बात करेंगे ऑप्शन है one and five, one and five मतलब मिडी एंड जे पी जी या नन ऑफ these. तो ये आपके पार्ट क्वेश्चन के हैं और ये आपको ऑप्शन दिए गए। अब आपको यहाँ आंसर देना है कि कौन सा इस पार्ट से, यहाँ से आपको आंसर देना है कौन सा आंसर करेक्ट है जो प्रेजेंटेशन लेयर पर वर्क करता है। चलिए जल्दी से आप लोग यहाँ पर आंसर बताइएगा कौन सी प्रोटोकॉल या कौन से फंक्शन, कौन से ऑपरेशंस आपके काम करते हैं प्रेजेंटेशन लेयर पर। अब प्रेजेंटेशन लेयर तो आपको पता ही है कि ओएसआई लेयर में कौन सी लेयर है, मॉक टेस्ट में इससे पहले वाले में भी मैं डिस्कस कर चुका हूँ, और अदरवाइज ओएसआई लेयर जब मैंने आपको डिस्कस किया था वीडियोज़ में और लाइव क्लासेस में, तो आप वहाँ से भी देख सकते हैं उस वीडियो में ओएसआई का कॉन्सेप्ट क्या है। तो यहाँ आपको बताना है करेक्ट आंसर क्या है। चलिए देखते हैं करेक्ट आंसर। जो right answer is D. D option कौन सा हो गया आपका, वन एंड फाइव। वन अगर हम बात करेंगे MIDI musical instrument device interface और JPEG joint pictures expert group. तो यहाँ पर अगर हम इसकी बात करेंगे, ये जो पॉइंट्स दिया गया, तो ये आपका जो पॉइंट्स है ये आपके काम करती हैं प्रेजेंटेशन लेयर पर।
तो JPEG and MPEG is the part of presentation layers protocol. ये presentation layer, reason presentation layer is the types of syntax layer. इस लेयर को हम क्या कहेंगे, सिंटैक्स लेयर भी कहते हैं। और ओएसआई मॉडल की ये सिक्स नंबर की लेयर होती है। प्रेजेंटेशन के बाद आपको पता है एप्लीकेशन लेयर आती है, तो ये आपकी सिक्स नंबर की लेयर होती है। ओएसआई में सेवन लेयर होती हैं। ये सारी चीज़ें आपको क्लियर है, इससे पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं। चलिए देखते हैं next question is IP addresses are converted into, IP address converted into किस में कन्वर्ट होता है? टू, अगर यहाँ बात की जाए कन्वर्ट टू किस पार्ट में कन्वर्ट करता है, आप बिट में कन्वर्ट होता, अल्फान्यूमेरिक स्ट्रिंग में कन्वर्ट होता, हायरार्की ऑफ डोमेन नेम्स में कन्वर्ट होता है, टीसीपी में कन्वर्ट होता या एक डेसिमल स्ट्रिंग में कन्वर्ट होगा। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन को समझना बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि क्वेश्चन में कई लोग समझ नहीं पाते हैं और आंसर आपके गलत हो जाते हैं। रीज़न, क्योंकि क्वेश्चन में बहुत शॉर्ट में कई ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं। IP addresses are converted to, IP address किस में कन्वर्ट होता है, ये इंपॉर्टेंट आपका क्वेश्चन है। तो देखिए यहाँ पर आपके पांच ऑप्शन दिए गए, इसके बेसिस पर आपको यहाँ क्लियर करना है। Okay, alphanumeric string, okay, decimal string, no. चलिए देखते हैं correct answer is, correct answer is a C. C क्या है? IP address are converted into a hierarchy of domain names. It means देखो यहाँ पर इस चीज़ को हम समझते हैं, अगर किसी भी डोमेन का डोमेन अगर हम यहाँ बात करेंगे, जस्ट लाइक ऐसे मैंने लिखा यहाँ पर bankers adda डॉट कॉम, इसका मतलब अगर हम इस bankers adda डॉट कॉम की बात करेंगे, ये डोमेन आपका जो ये डोमेन नेम दिया गया ये किसी ना किसी आईपी पर ही रजिस्टर्ड है। बट हम सर्च किससे कर रहे हैं? bankers adda से। और bankers adda क्या हो गया? एक डोमेन हो गया। इसका मतलब ये जो आपका कन्वर्ट हुआ किसमें? एक डोमेन नेम में। जैसे आप देखते हैं Google dot com, Google dot com लिखा, गूगल क्या है? एक नेम है, लेकिन गूगल भी किस पर रजिस्टर्ड है? एक आईपी पर ही है। तो आईपी से वो कन्वर्ट हो गया किसमें? एक नेम में, और हम नेम से उसको एक्सेस कर लेते हैं। तो ये क्वेश्चन आपका यहाँ से है कि डोमेन के अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन आपका था और करेक्ट आंसर था आपका C. Okay, next one, which of the following is a type of margin at the time of printing and binding printouts. अब अगर यहाँ से क्वेश्चन में किया गया कि कौन सा आपसे ऑप्शन सही है, कौन सा मार्जिन सही है, जो प्रिंटिंग या बाइंडिंग प्रिंटआउट्स के पार्ट पर मार्जिन आपका सेट किया जाता है। First one are portrait, B gutter margin, C A four, B next page और ई नन ऑफ these. देखिए प्रॉपर अगर आप क्वेश्चन को समझेंगे ऑप्शन से ही आपका क्वेश्चन निकल आएगा कि क्वेश्चन में क्या पूछा गया और इजीली आप इसका आंसर कर सकते हैं। बट जब तक आप क्वेश्चन को समझेंगे नहीं तब तक आपको आंसर करना मुश्किल होगा। देखिए बहुत से लोग यहाँ पर गलत आंसर कर रहे हैं, हम्म, बिल्कुल रीज़न है क्योंकि अगर पूछा गया टाइप्स ऑफ मार्जिन तो रीज़न क्या है कि मार्जिन उन्होंने जो देखे हैं, मार्जिन जो पढ़े वो कौन कौन से। फर्स्ट बना उन्होंने देखा कि भाई लेफ्ट मार्जिन है, राइट मार्जिन है, टॉप मार्जिन है एंड then bottom margin दिया गया। उन्होंने चार मार्जिन पढ़े हैं लेकिन उसके अलावा एक नेक्स्ट मार्जिन नहीं पढ़ा जो प्रिंटिंग और बाइंडिंग के लिए यूज़ किया जाता है। गुड, हाँ देखिए कुछ लोगों को अब समझ में आया, हाँ बिल्कुल। चलिए इसका अगर हम आंसर देखते हैं, correct answer is gutter margin. जो गटर मार्जिन है आपका वो आपका प्रिंटिंग या बाइंडिंग के लिए यूज़ किया जाता है। Gutter margin adds an extra space to the binding sides. Binding sides जब आप किसी बुक की अगर हम बात करेंगे, देखो अगर कोई भी बुक आपकी तैयार होगी तो बुक में आप इस तरीके से आपकी बुक जब तैयार हुई तो उसमें जो बाइंडिंग साइड होगा तो इस साइड आपसे बाइंडिंग की जाएगी इस बुक को, तो यहाँ पर आपका एक्स्ट्रा मार्जिन सेट होना चाहिए, अदरवाइज इस साइड का कंटेंट आपका बाइंडिंग के पीरियड में हिडन हो सकता है। तो इसीलिए जो आपकी बुक में जो कंटेंट लिखा होगा उस कंटेंट को सेट करने के लिए this side आपका मार्जिन सेट होता है और उस मार्जिन को हम कहते हैं गटर मार्जिन। तो यहाँ पर ये मार्जिन का बेस पूछ लिया जाता है। चलिए देखते हैं next question is, next question आपका है which of the following topologies does not use switches. कौन सी टोपोलॉजी स्विचेस को यूज नहीं करती या स्विच में स्विच का यूज नहीं होता है। पहला option bus topology, B star topology, C ring topology, D mesh topology, E hybrid topology. जल्दी से यहाँ पर आपको आंसर करना है कि कौन सी ऐसी टोपोलॉजी है जो स्विचेस का यूज नहीं करती है, जिसमें स्विच का यूज नहीं होता है, डिवाइस का यूज नहीं किया जाता है। कौन सी डिवाइस? वो डिवाइस है आपकी स्विच, तो जिसमें स्विच का यूज नहीं होगा ऐसी कौन सी आपकी टोपोलॉजी यूज हो रही है। ओके चलिए देखते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या दिया गया। तो राइट आंसर is a, मतलब बस टोपोलॉजी। बस टोपोलॉजी आपको पता होना चाहिए, बताया गया था इस टाइप से आपकी जो एंड नोड होते हैं, एंड पॉइंट्स दिए जाते हैं, वहाँ पर आपका टर्मिनेटर का यूज़ किया जाता है। जो आपके टर्मिनेटर क्या करते हैं, सिग्नल्स को रोकते हैं। और अगर इस टर्मिनेटर के अकॉर्डिंग देखा गया, अब यहाँ से आपके सिस्टम को कनेक्ट किया जाता है, तो इस टाइप की टोपोलॉजी में कोई भी स्विच का यूज़ नहीं होता है, कोई भी सेंट्रल पॉइंट का यूज़ नहीं होता है। तो इसीलिए लिखा है in the bus topology All the nodes are peripherals are connected to a single cable and acts as the backbone of the network. और यही केबल आपको बताया भी गया था, ये केबल आपकी क्या कहलाती है, the backbone of this network, backbone कहलाती है। तो इस तरीके से आपका ये आंसर करेक्ट हो जाता है कि यहाँ पर कभी भी क्वेश्चन में कोई भी पार्ट पूछा जाए कि बस या हब भी क्वेश्चन में लिख दिया जाए तो भी हम बस टोपोलॉजी की ही बात करेंगे। ओके, चलिए देखते हैं next. Next question is by firmware we understand. अगर हम फर्मवेयर के बारे में जानें तो फर्मवेयर को हम क्या समझेंगे, ये क्वेश्चन आपका हो गया। पहला ऑप्शन है physical equipments use in a computer system. दूसरा option a set of instructions that causes a computer to perform one or more task. C option है the people involved in the computing process. D है a set of programs that is pre-installed into the read only memory of a computer during the time of manufacturing. E none of these. Five options given है। बहुत बेसिक आपको अगर सही से देखेंगे तो कहीं ना कहीं मैंने आपको जब आपका रैम का टॉपिक पढ़ाया था वहाँ फर्मवेयर के बारे में डिस्कस जरूर किया था कि फर्मवेयर क्या है और एग्जाम में किसको हम फर्मवेयर कहते हैं। ओके, तो फर्मवेयर की अगर हम बात करें तो BIOS is the part of firmware. Basic input output system BIOS की बात की जाए तो बायोस को हम क्या कहते हैं, फर्मवेयर कहते हैं। और ये मैंने आपको प्राइमरी की वीडियो में, प्राइमरी मेमोरी जब पढ़ाया था उस वीडियो में लाइव क्लासेस में आपको डिस्कस किया था कि बायोस पार्ट क्या है और किसका पार्ट है। तो आपको मालूम है कि बायोस जो पार्ट है वो आपका किसका है, वो रोम का पार्ट है। और रोम आपका क्या है, मदरबोर्ड पर इनबिल्ड होता है, जो आपका बिल्ड कर दिया गया, जो मेन बोर्ड आपका दिया गया उसमें। तो फर्मवेयर आपको बताना है। तो अब तो क्लियर हुआ होगा कि राइट आंसर यहाँ पर कौन सा होगा, ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी। ओके, देखिए अब आपके करेक्ट आंसर आना स्टार्ट हो गया। कई लोगों ने यहाँ पर डी ऑप्शन किया है, चलिए देखते हैं, बिल्कुल सही। और जो डी ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल सही है। Firmware is a programming that's is written into written into the read only memory, it means ROM of a computing device. Firmware which is जो कि added at the time of manufacturing is used to the run user programs on the devices. आपका ये फिक्स कर दिया गया एक मदर मदरबोर्ड पर आपका एक चिप लगा दिया जाता है, जो चिप क्या है आपका रोम चिप, उसी को हम देखें तो उसी को कहते हैं हम आपका बायोस। तो बायोस जो पार्ट है, बायोस को ही क्या कहा जाएगा, आपका फर्मवेयर कहा जाता है। एग्जाम में क्वेश्चन में पूछ लिया जाए कि बायोस क्या है, हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर है, फर्मवेयर है, मालवेयर है, शेयरवेयर है, तो ऐसा कोई भी क्वेश्चन पूछा जाए तो BIOS is the part of firmware. Okay, चलिए देखते हैं next one. What is the shortcut key of open font dialog box in M S Word? M S Word में फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन करने का शॉर्टकट की क्या है?
ओके, जल्दी से आप लोग बताइएगा, कंट्रोल एफ है या ऑल्ट कंट्रोल एफ है या कंट्रोल डी है या कंट्रोल शिफ्ट डी है या ऑल्ट एफ फोर दिया जाएगा। जल्दी से आपको यहाँ पर आंसर करना है कि shortcut key open font dialog box, font dialog box आप समझ रहे हैं, जिसमें आपका एक फॉन्ट स्टाइल पूछा जाता है और दूसरा फॉन्ट साइज आता है, जिसमें आप देखते हैं मिनिमम एट आपका यहाँ से, मैक्सिमम सेवेंटी टू। अदरवाइज आप मैनुअल भी आप इसके आगे सेट कर सकते हैं, जिसमें आप मोर देन सेवेंटी टू यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैनुअली आपका अलग-अलग दिया जाता है, वन सिक्स थ्री एट होता है, और अदरवाइज एग्जाम में ऑलमोस्ट आपका मिनिमम एट और मैक्सिमम सेवेंटी टू का आता है। तो ये जो फॉन्ट स्टाइल साइज का ये जो आपका पार्ट है, ये किससे ओपन होता है, फॉन्ट डायलॉग बॉक्स। ओके, चलिए देखते हैं करेक्ट आंसर इज, हाँ बिल्कुल सही लोगों ने, कुछ लोगों ने आंसर सही किया। यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो गया C, control D. Control D से क्या होगा, फॉन्ट डायलॉग बॉक्स आपका ओपन हो जाता है। चलिए next question is, assembly is a, assembly क्या है? Based low level language replacing binary machine code instructions which are very hard to remember. It is the classic and uncontroversial examples of the low level language. जल्दी से आपको यहाँ पर आंसर बताना है। A memory, B high level, C key, D mnemonic and E Fortran. तो यहाँ पर आपको बताना असेंबली क्या है, किस टाइप की, किस बेस की आपकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। जल्दी से आपको बताइएगा। हम्म, बिल्कुल हाई लेवल, ओके नो, अब कहीं ना कहीं आपको आंसर देखना है कि क्या सही है। ओके, चलिए हम देखते हैं। करेक्ट आंसर इज डी, जो आपका क्या है, निमोनिक। अगर हम इसकी बात करेंगे, इसको आप mnemonic code language, assembly language is mnemonic based low level language. Mnemonic code as जो आपकी, अ, ग्राफिक्स कोड लैंग्वेज की बात की जाती है, वो आपकी यहाँ पर निमोनिक लैंग्वेज कहलाती है। चलिए D answer is a correct, जो निमोनिक का पार्ट होता है। Next question is, how can you access the font size tool on font dialog box in M S Word? Question is repeat but option आपके देखिएगा डिफरेंट है। इससे पहले भी यही फॉन्ट डायलॉग बॉक्स का क्वेश्चन पूछा गया, तो फॉन्ट साइज मतलब फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ही आ रहा है क्वेश्चन, बट ऑप्शन बदल गए। कंट्रोल एस होगा, कंट्रोल शिफ्ट एस होगा, कंट्रोल पी होगा, कंट्रोल शिफ्ट पी होगा या ऑल्ट पी होगा। फॉन्ट डायलॉग बॉक्स पूछा गया है, जल्दी से आप बताइएगा। अभी फॉन्ट डायलॉग बॉक्स का कंट्रोल डी भी ऑप्शन बताया गया था, वो भी करेक्ट है, और बट यहाँ से दूसरा भी निकल के आता है और तीसरा भी क्वेश्चन आपका फॉन्ट से रिलेटेड आता है, तो क्वेश्चन एग्जाम में किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है और तीनों ऑप्शन आपके करेक्ट होते हैं।
ओके, चलिए देखते हैं यहाँ पर करेक्ट आंसर इज डी. जो डी ऑप्शन दिया गया वो आपका करेक्ट है, कंट्रोल शिफ्ट और पी। और यहाँ पर अगर आपसे क्वेश्चन में पूछ लिया जाए तो control plus shift and then अगर हम फॉन्ट की बात करेंगे एफ भी करेंगे तो ये भी आपका करेक्ट ऑप्शन होता है। तो इससे रिलेटेड देखिए अब एफ यहाँ पर कहीं नहीं दिया गया, बट कंट्रोल शिफ्ट पी से भी फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन होता है, तो करेक्ट आंसर इज डी। तो यहाँ पर आपके तीन हो गए, देखिए कंट्रोल शिफ्ट पी भी सही है, कंट्रोल शिफ्ट एफ भी सही है, और अगर कंट्रोल प्लस डी की बात की जाए तो ये भी आपका करेक्ट ऑप्शन होगा। तो तीन ऑप्शन इसके सही हैं, किसी के बेसिस पर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट आपका ये टोटल सेशन आपका कंप्लीट हो गया। तो आज के जो पार्ट में आपने देखा जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस डिस्कस किए गए बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत वैल्यूएबल क्वेश्चंस हैं जो एग्जाम में ऑलमोस्ट पूछ लिए जाते हैं। तो आज के लिए फिर इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Okay, thank you.